Hello friends, welcome to my channel one information. Pregnancy से रिलेटेड और भी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन अलर्ट के लिए बेल बटन प्रेस करें और pregnancy रिलेटेड और भी वीडियोस के लिए मेरे चैनल पे विजिट जरूर करिए। लेकिन रुकिए, पहले एक खास वीडियो जरूर देख लीजिए एंड तक बिना स्किप किए। आज मैं आपको कुछ ऐसी सब्जियों के बारे में बताने जा रही हूँ जिन्हें गर्भावस्था के दौरान खाने से बचना चाहिए। साथ ही ये भी याद रखिए कि अगर सब्जियां कच्ची हैं या ताजा नहीं हैं तो उनका सेवन ना करें, क्योंकि गर्भावस्था के दौरान सब्जियों से होने वाले संक्रमण से आपको खुद को और अपने शिशु को बचाना है। इसमें सबसे पहली जो सब्जी है वो है पत्ता गोभी। पत्ता गोभी अत्यधिक मात्रा में कीटनाशकों और कवक के माध्यम से खाद्य बीमारियों को ले जाने के लिए अधिक प्रबल होता है और इसका ज्यादा सेवन आयोडीन की कमी का कारण बन सकता है, जिससे थायराइड होने का खतरा बना रहता है। तो गर्भावस्था के दौरान आप इसे ज्यादा खाने से बचें। दूसरा है चुकंदर। चुकंदर को कम मात्रा में खाया जाना चाहिए और केवल तभी जब ये ताजा हो। ज्यादा मात्रा में चुकंदर का सेवन गर्भवती महिला के पेट में कब्ज पैदा कर सकता है। तीसरा है गर्भावस्था के दौरान आलू। गर्भावस्था के दौरान आलू का सेवन ज्यादा नहीं करना चाहिए। वे कार्बोहाइड्रेट से समृद्ध होते हैं और मां और बच्चे के लिए अस्वास्थ्यकर हो सकते हैं, लेकिन नए आलू विटामिन सी के उच्च स्तर के कारण फायदेमंद हो सकते हैं। चौथा है गर्भावस्था के दौरान स्प्राउट्स खाने से भी बचना चाहिए, क्योंकि अंकुरित होने पर इसमें संभावित रूप से साल्मोनेला, ई कोली और लिस्टीरिया का उच्च स्तर बढ़ जाता है, जो कि जीवाणु होते हैं। इन जीवाणुओं से गर्भपात, समय पूर्व बच्चे होने का खतरा और भ्रूण में संक्रमण होने का खतरा भी बन जाता है। पांचवा है अदरक। गर्भवती महिलाओं के लिए अदरक एक वरदान और शाप दोनों हो सकता है। ये मितली को कम करने के लिए जाना जाता है, लेकिन अधिक मात्रा में इसका सेवन आपके लिए हानिकारक हो सकता है। खासतौर पर पहली तिमाही के दौरान अगर उच्च मात्रा में अदरक लिया जाए तो इससे गर्भपात का खतरा हो सकता है। छठवां है पपीता। पपीते को हम एक फल और सब्जी दोनों के रूप में बनाकर खा सकते हैं, लेकिन पपीता गर्भावस्था के दौरान ना खाए जाने वाले पदार्थों में से एक होता है, क्योंकि इसमें पाई जाने वाला लेटेक्स अस्वास्थ्यकर गर्भाशय संकुचन की ओर ले जाता है। सातवां है करेला। करेला एक सब्जी है जिसकी कम मात्रा में उपयोग किया जाना चाहिए। वैसे तो ये गर्भावस्था के दौरान भ्रूण के डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छा होता है, लेकिन इस सब्जी को ज्यादा खाने से बच्चा जन्म से पहले ही हो सकता है। आठवां है टमाटर। टमाटर और अन्य रंगीन सब्जियों के सेवन से गर्भावस्था के 25वें हफ्ते के बाद से बचने की सलाह दी जाती है, क्योंकि उनमें एलर्जी के लिए उच्च स्तर हो सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप टमाटर बिल्कुल भी नहीं खा सकती है, लेकिन बहुत ज्यादा टमाटर खाने से भी इस दौरान बचना चाहिए। नवा है तुलसी यानी कि बेसिल। बेशक तुलसी का पत्ता ये चमत्कारी पत्ता होता है और इसके कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं, लेकिन फिर भी गर्भावस्था के दौरान इसका ज्यादा सेवन नहीं करना चाहिए। इसमें हाई मरकरी एलिमेंट के कारण गर्भ में संकुचन बढ़ता है।
दसवां है अजमोद। अजमोद उन जड़ी बूटियों में से एक है जिसका सेवन गर्भावस्था के दौरान सीमित होना चाहिए, क्योंकि इसमें सुगंधित आवश्यक तेलों की उपस्थिति के माध्यम से आपके गर्भ को नुकसान पहुंचा सकता है। इसका सेवन करें लेकिन कम मात्रा में। ग्यारहवां है गाजर। गर्भावस्था के दौरान ज्यादा मात्रा में गाजर खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा फाइबर होता है जो कि माँ को कब्ज की समस्या पैदा कर सकता है और बदले में बच्चे के लिए भी हानिकारक हो सकता है। बारहवां है बैंगन। बैंगन उन गुणों के लिए माना जाता है जो आपकी मासिक धर्म प्रणाली को उत्तेजित करते हैं। इस प्रकार आपके शरीर को गर्भपात के संभावित खतरे में डाल सकता है। तो बैंगन का प्रयोग गर्भावस्था के दौरान ना ही करें तो बेहतर है। तेरहवां है सोआ, जिसे कि डिल पत्तियों के रूप में भी जाना जाता है। इसे भी गर्भावस्था के दौरान खाने से बचना चाहिए। इसके बीज और तेल आपके मासिक धर्म को उत्तेजित कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसा भी नहीं है कि इन सारी सब्जियों को आपको गर्भावस्था के दौरान बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, लेकिन इसकी बहुत अधिक मात्रा आपको और आपके गर्भ में पल रहे शिशु के लिए हानिकारक हो सकती है। इसलिए बेहतर होगा कि आप इन सब्जियों को खाने से बचें और अगर खाएं भी तो इसकी मात्रा पर जरूर ध्यान दें। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye bye.